केरल में इस समय 21वीं सदी की सबसे बड़ी बाढ़ आपदा आई हुई है। केरल में बाढ़ की चपेट में आकर 300 से भी अधिक लोगों की जान जा चुकी है। साथ ही अरबों रुपए का नुकसान भी हुआ है। वहीं आपदा को देखते हुए पीएम नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को राज्य का दौरा किया। बता दें कि केरल में बाढ़ ने अपना सबसे भयानक रूप दिखा हुआ हुआ। भारी बारिश के बाद आई बाढ़ का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि राज्य में इमरजेंसी जैसे हालात बन गए हैं। राज्य सरकार ने रेड अलर्ट जारी किया है। यहाँ हो रही भयंकर बारिश से पेरियार नदी में उफान का गया है, जिससे समूचे राज्य में बाढ़ की स्थिति बन गई है। केरल के कई जिले पूरी तरह से जलमग्न हो गए हैं। लगातार बारिश और नदियों में आए उफान के कारण बाढ़ ने भीषण तबाही मचा रखी है, जिससे हालात खराब हो चुके हैं। बाढ़ और बारिश ने अब तक 324 लोगों की जान ले ली है। वहीं लाखों लोग अभी भी फंसे हैं। पिछले कई दिनों से सेना, एनडीआरएफ, स्पेशल फ़ोर्स, नेवी, एयरफोर्स और जिला प्रशासन बचाव कार्य में लगा हुआ है। राज्य सरकार द्वारा रेड अलर्ट घोषित किया गया है। कुछ रिपोर्ट्स की माने तो राज्य ऐसी आपदा साल 1924 में आई थी, जिसमें सैकड़ों को लोग मारे गए थे। इतना ही नहीं नुकसान भी भारी हुआ था, लेकिन अब उससे भी विकराल संकट राज्य पर छाया हुआ है। भीषण बाढ़ को देखते हुए पीएम नरेंद्र मोदी शुक्रवार शाम पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी के अंतिम संस्कार के बाद तुरंत केरल का आकस्मिक दौरा कर हालात का जायजा लिया। केरल सीएम ऑफिस की ओर से आधिकारिक जानकारी में बताया गया है कि राज्य में दो लाख तेईस हजार एक सौ उनतालीस लोग बेघर हो गए हैं, जिन्हें प्रशासन के 1500 से ज्यादा राहत कैंपों में रखा गया है। जिन जगहों पर यह कैंप बनाए गए हैं वहां भी बारिश से हालात अच्छे नहीं है, जिसके चलते पड़ोसी राज्यों में कैंप लगाने की बात चल रही है। साथ ही बारिश और बाढ़ के पानी ने राज्य की सड़कों को जलमग्न कर दिया है। लोग सड़क पर निकलने के लिए नाव का यूज कर रहे हैं। इतना ही नहीं, बारिश के कारण कोच्चि एयरपोर्ट तक को 26 अगस्त तक के लिए बंद किया गया है।